हेलो बच्चों, आज हम लोग फिर से मैटर इन आवर सराउंडिंग का सेकंड पार्ट पढ़ते हैं। बच्चों, matter in in our surrounding का फर्स्ट वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दिया गया है। आज हम लोग second part matter in our surrounding का पढ़ेंगे। तो अभी तक हम लोग बच्चों मैटर को डिफाइन किए, साइंस का डिफिनेशन हमने देखा, फिर मैटर को हमने डिफाइन किया, फिर मैटर छोटे-छोटे पार्टिकल से मिल करके बना होता है, उसका हमने करेक्टरिस्टिक आपको बताया। अब आज के वीडियो में बच्चों मैं आपको बताऊंगा कि मैटर के स्टेट कितने होते हैं और उन स्टेट में उनकी प्रॉपर्टी क्या होगा। तो नेक्स्ट हेडिंग बच्चों आप लोग लिखिएगा state of matter, state of, state of matter, state of matter. Matter के तो वैसे मेनली अगर देखा जाए फाइव पार्ट होते, फाइव स्टेट होते हैं मैटर के। पहला सॉलिड, दूसरा लिक्विड, तीसरा गैस, चौथा plasma and fifth is B condensate. तो फाइव स्टेट होते हैं, लेकिन केमिस्ट्री में आपको केवल तीन ही पढ़ना है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो हम लोग समझते हैं मैटर के स्टेट मेनली हम लोग तीन ही देखेंगे। First is solid, solid and second is liquid and third is gas. Matter के तीन state, solid, liquid and gas. Fourth है प्लाज्मा, और एक स्टेट और ले लेते हैं जिसका नाम है बी कंडेंसेट, बी कंडेंसेट, ये भी तो टोटल फाइव स्टेट होते हैं मैटर के, लेकिन आपको मेनली कितने देखने हैं, तीन। देखिए बच्चों, जो सॉलिड होता है, मैटर का जो सॉलिड स्टेट है, इसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स या जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स सॉलिड में होते हैं, उनका अरेंजमेंट बहुत ही रेगुलर ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट होता है। मतलब एक आर्डर में सारे पार्टिकल्स अरेंज होते हैं, इस टाइप का। सॉलिड पार्टिकल्स जो होते हैं एक डिफिनिट आर्डर में अरेंज होते हैं और उनके बीच का जो डिस्टेंस होता है बहुत ही कम, नेग्लिजिबल डिस्टेंस होता है। सॉलिड सब्सटेंस के बीच जो अरेंजमेंट है, जो स्पेस है, बहुत ही कम होगा। लिक्विड में जो इसके कंपोनेंट या कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं उनके बीच में उतना ज्यादा डिफिनिट अरेंजमेंट नहीं होता है, इरेगुलर वे में थोड़ा होते हैं।
लेकिन सॉलिड के कंपेयर में इनके बीच का जो डिस्टेंस है थोड़ा सा ज़्यादा है। इसके बीच का जो डिस्टेंस है थोड़ा सा ज़्यादा है सॉलिड के कंपेयर में। अब अगर गैस पार्टिकल्स है तो यहाँ तो बिल्कुल ही डेफिनेट अरेंजमेंट नहीं है, ये रैंडमली इधर उधर मूव करते रहते हैं गैस पार्टिकल्स, बहुत दूर दूर मूव करते रहते हैं। तो कुछ पॉइंट बच्चों हम लोग इसका देखते हैं। सॉलिड का कुछ स्पेशल प्रॉपर्टी होता है, जैसे सॉलिड जो सब्सटेंस है या स्टेट ऑफ मैटर सॉलिड जो है ये डिफिनिट शेप का होता है। तो फर्स्ट पॉइंट लिखिएगा डिफिनिट, डिफिनिट शेप, मतलब इसका शेप डिफिनिट होता है, एक निश्चित इसका शेप होगा, ये नहीं कि हमेशा बदलता रहता है, किसी कंटेनर में रखोगे तो चेंज हो जाएगा, ऐसा नहीं है। लेकिन लिक्विड की अगर हम बात करें तो no definite, no definite shape, इसकी शेप निश्चित नहीं होता है, जिस कंटेनर में रखेंगे उसी का शेप ही ऑक्यूपाई करेगा। और गैस में भी no definite, no definite shape, इसका भी शेप डिफिनिट नहीं होता है। सेकेंड पॉइंट बच्चों, जो सॉलिड सब्सटेंस होते हैं बहुत रिजिड होते हैं, बहुत ही रिजिड मतलब कठोर होते हैं, दबा नहीं सकते उसको, ऐसे कंप्रेस करना चाहें तो हम दबा नहीं सकते हैं, बहुत रिजिड होता है। और लिक्विड जो होते हैं ये रिजिड नहीं, फ्लूइडिटी टाइप का होता है, मतलब बह सकते हैं, बहाव होता है इसमें, फ्लूइडिटी। और अगर गैस की बात करें तो ये भी बह सकते हैं, फ्लूइडिटी टाइप के होते हैं, ये भी, इनमें भी बहाव होता है, रिजिड नहीं होते हैं दोनों, ना तो लिक्विड ना तो गैस। अगले पॉइंट की अगर हम बात करें तो सॉलिड सब्सटेंस या सॉलिड स्टेट मैटर का डिस्टिंक्ट बाउंड्रीज होता है, डिस्टिंक्ट बाउंड्रीज, डिस्टिंक्ट बाउंड्रीज होता है इसका। और जो लिक्विड होता है इसका कोई डिफिनिट बाउंड्रीज नहीं होता है, नो डिफिनिट बाउंड्रीज, इसकी कोई निश्चित बाउंड्रीज नहीं। बाउंड्री मतलब सीमा, डिस्टिंक्ट बाउंड्रीज मतलब एक पार्टिकुलर एरिया में ये होगा, एक निश्चित सीमा होगा। और गैस क्या है, गैस का अगर हम बात करें तो इसका भी no definite boundaries, no definite boundaries, इसका भी कोई निश्चित बाउंड्रीज नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट बच्चों देखिएगा, अगर हम लोग कंप्रेसिबिलिटी की बात करें तो सॉलिड कंपोनेंट को हम कंप्रेस नहीं कर सकते, इनकम्प्रेसिबल ये होता है। तो ये क्या होता है? इनकम्प्रेसिबल। इनकम्प्रेसिबल मतलब इसको हम कंप्रेस नहीं कर सकते। जैसे ये सॉलिड है, ये पेन हमारा सॉलिड है तो इसको कंप्रेस आसानी से नहीं किया है, बहुत प्योर सॉलिड तो है नहीं, लेकिन तब भी इसको कंप्रेस नहीं किया जा सकता है। और जो लिक्विड है ये लो कंप्रेसिबल होगा, लो कंप्रेसिबल, लो कंप्रेसिबल होगा, मतलब इसको थोड़ा बहुत कंप्रेस किया जा सकता है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं। वाटर को आप कंप्रेस कैसे करोगे? वाटर को कंप्रेस नहीं कर सकते हो, मतलब कुछ ही पॉसिबिलिटी है कंप्रेस करने का। लेकिन अगर गैस है तो इसको हाई कंप्रेस किया जा सकता, हाई कंप्रेसिबल, हाई कंप्रेसिबल ये होता है। मतलब गैस को कंप्रेस करके बहुत छोटे कंटेनर में इकट्ठा, ढेर सारा गैस छोटे कंटेनर में आप इकट्ठा कर सकते हो। अगर बच्चों वॉल्यूम की बात करें तो सॉलिड का वॉल्यूम जो है डिफिनिट होता है, definite volume, definite volume, definite volume. और इसका भी वॉल्यूम, लिक्विड का भी वॉल्यूम डिफिनिट ही होता है, definite volume, definite volume, volume तो फिक्स ही होगा, वन लीटर टू लीटर कुछ भी होगा। और गैस की अगर हम बात करें तो नो डिफिनिट वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम डिफिनिट नहीं होगा, नो डिफिनिट वॉल्यूम। जिस कंटेनर में रखेंगे उतना भी हम कंप्रेस करके उसमें उसको रख सकते हैं। तो बच्चों ये स्टेट ऑफ मैटर की बात रही। अब हम लोग स्टेट ऑफ मैटर यानी सॉलिड लिक्विड गैस को एक दूसरे में इंटरचेंज कर सकते हैं by applying temperature and pressure. अगर हम टेम्परेचर प्रेशर को अप्लाई करें तो ये तीनों स्टेट एक दूसरे में चेंज हो सकता है। कैसे बच्चों, समझिए आप लोग। देखिए जैसे, जैसे मान लेते हैं सॉलिड है, समझिएगा, सॉलिड लिक्विड, सॉलिड लिक्विड और गैस। मैटर के स्पेशली तीन स्टेट हम लोग देखते हैं, सॉलिड लिक्विड और गैस। तो सॉलिड लिक्विड में बदल सकता है, लिक्विड गैस में बदल सकता है, गैस गैस लिक्विड में बदल सकता है और लिक्विड फिर से सॉलिड में बदल सकता है, लेकिन आपको टेम्परेचर प्रेशर का ध्यान देना जरूरी है। जैसे सॉलिड के कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स बहुत नजदीक होते हैं, तो जब उसमें हम टेम्परेचर बढ़ा दें, जैसे बहुत नजदीक होंगे सॉलिड कंपोनेंट, तो जब हम यहाँ हीट कर दें, टेम्परेचर बढ़ा दें, तो इन पार्टिकल्स के बीच जो काइनेटिक एनर्जी होगा वो इंक्रीज होगा। काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगा तो पार्टिकल्स से मूव करेंगे, वाइब्रेट करने लगेंगे। वाइब्रेट करेगा तो एक दूसरे को धक्का दे करके दूर दूर जाने लगेगा, और जैसे ही कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल दूर दूर जाने लगेगा वो सॉलिड से किधर भागने लगेगा, लिक्विड की तरफ। तो अगर हम टेम्परेचर बढ़ा दें, टेम्परेचर बढ़ा दें और प्रेशर घटा दें, प्रेशर कम कर दें। अब टेम्परेचर भी बढ़ा रहे हो, प्रेशर जैसे बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ाओगे तो ढेर सारे पार्टिकल्स और नजदीक आ जाएँगे, और नजदीक जब आ जाएगा तो लिक्विड फिर वही सॉलिड में बदल जाएगा। तो टेम्परेचर इंक्रीज करें और प्रेशर डिक्रीज करें तो सॉलिड के जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं वो दूर दूर शिफ्ट होने लगेंगे और सॉलिड बदल जाएगा किसमें, लिक्विड में। लेकिन अगर लिक्विड का टेम्परेचर और बढ़ा दिया जाए, जैसे वाटर है, टेम्परेचर बढ़ाते चले जाओ, बढ़ाते चले जाओ, और प्रेशर एकदम कम कर दिया जाए, बहुत ही कम कर दिया जाए प्रेशर, तो लिक्विड गैस में बदल जाएगा। पता चला तुम प्रेशर भी बढ़ा रहे हो तो जो लिक्विड गैस में बदला फिर वो कंप्रेस होकर के लिक्विड में आ जाएगा। तो टेम्परेचर बढ़ाना है, प्रेशर घटाना है, तभी लिक्विड गैस में बदलेगा। ठीक है, अब देखिए बच्चों, अगर गैस को लिक्विड में बदलना है तो हमें टेम्परेचर कम करना पड़ेगा, टेम्परेचर कम करना पड़ेगा और प्रेशर इंक्रीज करना पड़ेगा। अगर प्रेशर आप बहुत ज्यादा कर दो तो जो दूर दूर गैसियस कंपोनेंट थे वो कंप्रेस होकर के लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएँगे और टेम्परेचर भी कम करना पड़ेगा। अगर लिक्विड को सॉलिड में बदलना है तो टेम्परेचर बच्चों आपको घटाना है और प्रेशर बढ़ाना होगा, तो लिक्विड हमारा सॉलिड में बदल जाएगा। अब केमिस्ट्री में अगर आप टेम्परेचर दे रहे हो, इसका मतलब हीट एब्जॉर्ब करेगा कंपोनेंट, और हीट अगर कोई भी एब्जॉर्ब कर रहा है इसका मतलब वो होगा इंडोथर्मिक प्रोसेस, और इंडोथर्मिक प्रोसेस को हम delta H equal to positive sign के द्वारा लिखते हैं। तो अगर हम सॉलिड से लिक्विड के तरफ जा रहे हैं तो टेम्परेचर दिया जा रहा है, मतलब हीट दिया जा रहा है कंपोनेंट को। हीट जब दे रहे हैं तभी काइनेटिक एनर्जी बढ़ रहा है, वाइब्रेशन होगा, एक दूसरे से टकरा करके दूर जाएगा तभी लिक्विड में बदलेगा। तो इसका मतलब हीट दे रहे हैं, इसका मतलब डेल्टा एच एंथैल्पी या हीट है, इक्वल टू दिया जा रहा है, इसका मतलब इसका साइन हो जाएगा पॉजिटिव। क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। अब लिक्विड हमारा गैस में अगर बदल रहा है तो यहाँ भी तो टेम्परेचर दे रहे हैं, टेम्परेचर दे रहे हैं मतलब हीट दे रहे हैं, हीट दे रहे हैं मतलब डेल्टा एच हीट ही है, और ये साइन यहाँ भी हो जाएगा पॉजिटिव। तो अगर डेल्टा एच का वैल्यू पॉजिटिव होता है तो ये प्रोसेस होता है इंडोथर्मिक, यानी सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस का बदलना। This is a example of endothermic process. अगर गैस को लिक्विड में बदला जाए तो यहाँ तो टेम्परेचर घट रहा है, हीट रिलीज हो रहा है, इसका मतलब डेल्टा एच का वैल्यू निगेटिव हो जाएगा क्योंकि निकल रहा, हीट रिलीज हो रहा है। और अगर लिक्विड को सॉलिड में बदला जाए तो यहाँ भी तो टेम्परेचर घट रहा है, इसका मतलब डेल्टा एच का वैल्यू यहाँ भी क्या है, निगेटिव है। बात समझ में आया बच्चों? तो अगर डेल्टा एच निगेटिव है तो एक्सोथर्मिक प्रोसेस, डेल्टा एच अगर पॉजिटिव है तो इंडोथर्मिक प्रोसेस। अब अगर सॉलिड को लिक्विड में बदला जाए तो इस प्रोसेस को बच्चों बोलते हैं मेल्टिंग, मेल्ट हो जा रहा है, इस प्रोसेस को बोलते हैं मेल्टिंग, यानी सॉलिड अगर लिक्विड में बदल जा रहा तो उसको बोलेंगे मेल्टिंग। और अगर लिक्विड गैस में बदल रहा है तो इसे बच्चों बोलेंगे वेपराइजेशन। क्या बोलेंगे? वेपराइजेशन, या इसी को बॉइलिंग भी हम लोग बोल सकते हैं। अभी डिटेल्स में इन सब पर हेडिंग पड़ेगा पूरा, मैं डिटेल्स में मेल्टिंग, मेल्टिंग प्रोसेस, वेपराइजेशन सब मैं डिटेल्स में समझाऊँगा आगे। अब अगर गैस लिक्विड में बदल रहा है, गैस अगर हमारा लिक्विड में बदल रहा है तो इस प्रोसेस को बच्चों हम लोग बोलेंगे कंडेंसेशन। क्या बोलेंगे? कंडेंसेशन। और अगर लिक्विड हमारा सॉलिड में बदल रहा है तो इस प्रोसेस को बच्चों हम लोग बोलेंगे फ्रीजिंग। फ्रीज हो जा रहा है, फ्रीजिंग बोलेंगे। मतलब जैसे वाटर है लिक्विड, आप फ्रिज में रख देते हो तो बर्फ बन जाता है, सॉलिड हो जाता है, तो फ्रीज हो गया। अगर गैस है तो कंडेंस होकर के लिक्विड में बदल जा रहा है। लेकिन अगर सॉलिड है वो डायरेक्ट गैस में अगर बदल जाए तो इस प्रोसेस को बच्चों बोलेंगे सब्लिमेशन। क्या बोलेंगे? सब्लिमेशन। तो ये सारे प्रोसेस हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे इसी चैप्टर में, यही सब प्रोसेस हमें पढ़ना है इस चैप्टर में। डिटेल्स में मैं आगे वन बाय वन वीडियो ऐसे अपलोड करूँगा, आपको पूरा कंटेंट यूट्यूब पर आपको मिल जाएगा फ्री, और आप घर पर बैठ करके अपना सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। और मैं पूरा डिटेल में ऐसे एक्सप्लेन करूँगा। हमारा वीडियो सिक्स, हमारा वीडियो नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ सारा केमिस्ट्री का वीडियो अपलोड किया जाएगा इसी वे में। तो देखिए अगला point, these are reversible process. ये सभी प्रोसेस क्या हैं? रिवर्सिबल प्रोसेस हैं, मतलब एक दूसरे में चेंज हो सकता है। अगर मान लेते हैं, देखिए एक मैं ऐसे एरो लगा देता हूं, मतलब ये सॉलिड से उधर जा रहा है गैस के तरफ, इधर आ रहा है सॉलिड, इधर मैं ले लेता हूं सॉलिड और यहां मैं बीच में लिखूंगा लिक्विड और ये गैस, और इधर मैं लिख देता हूं प्लाज्मा। प्लाज्मा का मतलब इलेक्ट्रॉन होना चाहिए और आयन होना चाहिए स्टेट में, तो वो प्लाज्मा स्टेट माना जा, माना जाता है। अगर हीट एब्जॉर्ब कर दिया जाए, हीट अगर एब्जॉर्ब हो रहा हो, अगर हीट एब्जॉर्ब होगा तो सॉलिड पहले लिक्विड में बदलेगा, लिक्विड फिर गैस में बदलेगा और गैस लास्ट में आयनाइज होकर के प्लाज्मा में बदल जाएगा। मतलब सॉलिड से लिक्विड, गैस और प्लाज्मा की तरफ अगर जाओगे तो हीट क्या होगा बच्चों? एब्जॉर्ब होगा। और अगर प्लाज्मा से गैस, लिक्विड और सॉलिड की तरफ आएंगे, इसका मतलब हीट क्या होगा? इवॉल्व होगा, हीट रिलीज होगा या इवॉल्व होगा। और नीचे का जो प्रोसेस है ये है एक्सोथर्मिक प्रोसेस, एक्सोथर्मिक प्रोसेस। और इसके लिए डेल्टा एच का वैल्यू हो जाएगा निगेटिव। प्लाज्मा से सॉलिड की तरफ जाएंगे तो डेल्टा एच का वैल्यू निगेटिव होगा, एक्सोथर्मिक प्रोसेस, हीट इवॉल्व होगा। और इसे बोलेंगे इंडोथर्मिक, ऊपर वाला इंडो, इंडोथर्मिक। और यहां हीट डेल्टा एच का वैल्यू हो जाएगा पॉजिटिव, क्योंकि ये एब्जॉर्ब कर रहा है। तो बात में, बात समझ में आया बच्चों? तो इसके आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो पार्ट थ्री में कंटिन्यू करेंगे। सारे प्रोसेस के बारे में मैं बताऊंगा, मेल्टिंग का डेफिनेशन, वेपराइजेशन, कंडेंसेशन, मैं डिटेल्स में अगले लेक्चर से फिर कंटिन्यू करूंगा। Okay, thank you.